Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ PRIYANKA। सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये rose gold glam makeup look, जो कि मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पे मैंने क्रिएट किया है। एंड बहुत ही अच्छा लगेगा इस तरीके का लुक। आप किसी भी ओकेशन पे करो, पार्टी पे करो, कोई सा भी। एंड मैंने यहाँ पे एकदम ही ग्लॉसी लिप्स मैंने यहाँ पे रखा है। एंड आप eye makeup देख सकते हो। तो फिर चलिए दोस्तों, देख लेते हैं फटाफट कि ये मेकअप लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है। एंड ये विंटर glam makeup लुक है। विंटर पे ऐसा मेकअप अच्छा लगता है। आप समर्स में ऐसा मेकअप मत कीजिएगा, विंटर में कीजिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे मॉइस्चराइजिंग कर रही हूँ अपने फेस को। अच्छी तरीके से आप अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लीजिए। मैं यहाँ पे लैक्मे की मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ जो कि पीच मिल्क है। एंड मैं लैक्मे की लिप बाम यूज़ कर रही हूँ ताकि मेरी जो लिप्स है वो मॉइस्चराइज रहे, सॉफ्ट रहे। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे एक फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ जो कि है एन वाई बे की स्टिक फाउंडेशन। एंड उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा और क्रीम अप्लाई किया है ताकि क्रीम अप्लाई करने से मैं फाउंडेशन जब ब्लेंड करूँ, आ, मेरा जो फाउंडेशन है वो अच्छी तरीके से ग्लॉसी तरीके से ब्लेंड हो। आप चाहते हो तो आप फेशियल ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्रीम से और भी ज़्यादा ग्लो करता है स्किन। इसके बाद मैं यहाँ पे कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। कंसीलर मैंने अपनी आईज़ पे अप्लाई किया है, नोज़ पे, फोरहेड पे, जॉ लाइन पे आ, मैंने थोड़ा सा अप्लाई किया लिप्स के अराउंड। एंड मैं कंसीलर को भी मैंने ब्लेंड कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्रीम कॉन्टूर कर रही हूँ। मैं अभी तक कोई पाउडर का इस्तेमाल नहीं की हूँ। मैंने यहाँ पे सारे के सारे अभी क्रीम ही यूज़ किया है। एंड क्रीम कॉन्टूर मैं अच्छे तरीके से कर लूँगी, जो कि मैंने इनसाइट कॉस्मेटिक्स की क्रीम कॉन्टूर पैलेट में से ये वाला शेड लिया है। एकदम ही लाइट ऑरेंजी ब्राउन कलर है ये, जो बहुत ही अच्छा लगता है मेरी स्किन पे। एंड उसके साथ मैं अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी। एंड मैंने यहाँ पे क्रीम ब्लशर यूज़ किया है जो कि मेबेलिन का है, ड्रीम ब्लशर। एंड ये एकदम ही रोज़ गोल्ड कलर का है। एंड मेरी चिक्स पे बहुत अच्छा लगता है ये वाला ब्रश ब्लशर। एंड इसके साथ मैंने यहाँ पे एक लिक्विड हाइलाइटर अप्लाई किया है, जो कि हाइलाइटर मैंने अपने हाथों से खुद बनाया था घर में। आई शेडो पे मैंने थोड़ा सा क्रीम एंड थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला था एंड मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया था। एंड जो पाउडर हाइलाइटर मेरे पास था मैंने उसका भी कुछ आ, आ, तोड़ के थोड़ा सा मैंने डाल दिया था एंड हो गया मेरा लिक्विड हाइलाइटर। एंड मैं इसका वीडियो में एक दिन ला लाऊंगी तो शेयर ज़रूर करूँगी दोस्तों। एंड उसके बाद मैं हाईलाइटिंग करने के बाद मैं थोड़ा सा पाउडर से सेट कर रही हूँ अपनी कंसीलर को, अपनी फेस की।
सो, अच्छी तरीके से मैं पाउडर से सेट कर रही हूँ। मैं ज़्यादा पाउडर इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। मैं यहाँ पे वाइट टोन फेस पाउडर का इस्तेमाल की हूँ and white tone face powder ना बहुत ज़्यादा लाइट वेट होता है, जो कि आपकी स्किन को बिल्कुल भी केकी नज़र नहीं आता है एंड आपकी स्किन पे एक अलग सा ही कुछ आ, मतलब ग्लो लाता है एंड उतना ज़्यादा भी ऑयल ये एब्जॉर्ब नहीं करता है, लेकिन सेट करने के लिए ठीक ठाक है। एंड विंटर पे एक लाइट पाउडर ही अच्छा लगता है स्किन पे लगाने से। एंड उसके बाद मैंने मेबेलिन की एक ब्लाशर पैलेट लिया है, ब्लाशन लिया है चीकी ग्लो एंड उसे मैंने फुल आईलिड पे लगा लिया है, जो कि एक रोज़ गोल्ड कलर का ही था। एंड मार्स की आई शेडो पैलेट में से मैंने वो सिल्वर कलर अपनी आईज़ के ऊपर फुल आईज़ पे मैंने लगाया है। एंड मैंने शिबाना की आई शेडो पैलेट में से एक क्रीम कलर मतलब क्रीम आई शेडो मैंने लिया है, जो कि एकदम ही रोज़ गोल्ड कलर का है। एंड मैंने मार्स की आई शेडो पैलेट में से एकदम ही एक पर्पल काइंड ऑफ मैंने एक शेड लिया है, जिसे कि मैंने एक आउटर भी पे मैंने एक विंग क्रिएट किया है एंड उसके साथ साथ मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ। तो कुछ थोड़ा सा डार्क मैंने करने का कोशिश किया है आउटर भी को, लेकिन थोड़ा सा लाइट करके ही मैंने लगाया है। उसके बाद मैंने एक जेल आईलाइनर लिया है स्विस ब्यूटी का, जिसे मैं अच्छी तरीके से लगा के स्मच कर लूँगी अपनी आईज़ पे। एंड आप चाहते हो तो आप आ, आ, ऐसे ही विंग आईलाइनर आईलाइनर लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने एकदम ही लाइट करके पतला करके विंग आईलाइनर ड्रॉ किया है, जो कि बहुत ज़्यादा सेक्सी लग रहा था, बोल्ड भी लग रहा था। बहुत सारे लोगों को उतना ज़्यादा हेवी आईलाइनर हर समय अच्छा नहीं लगता है, तो वो लोग ये लाइनर ट्राई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने कितना पतला सा एक लाइन ड्रॉ किया है एकदम ही, लेकिन मैंने लाइन को थोड़ा ज़्यादा खींचा है ताकि समझ में आए एंड अच्छा भी लगता है, आइज़ बड़ा बड़ा दिखता है। एंड मैंने एक इनर कॉर्नर से विंग भी निकाला है। एंड उसके साथ साथ मैंने एक ब्राउन कलर लिया है मार्स की आई शेडो पैलेट में से, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल पैलेट है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें दोस्तों। एंड इसका इंडिविजुअल रिव्यू भी मेरे पास है, मेरे चैनल पे है, सॉरी, आप देख लीजिएगा। एंड वो ब्राउन कलर मैंने एज अ काजल अब लोअर लैश में लगा लिया है। And eye makeup complete. And मैंने ऑफ कैमरा आईब्रो को कंप्लीट कर लिया था। एंड अभी मैं पाउडर हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ अपने चिक्स पे, नोज़ पे। आप देख सकते हैं मैंने पाउडर हाइलाइटर लिया है।
एंड ग्लोइंग स्किन के लिए तो ग्लो तो चाहिए ही। एंड आप अगर इस टेक्निक से मेकअप करते हैं विंटर में तो आप बहुत ज़्यादा ग्लॉसी लगोगे, आपकी स्किन चमकेगा, आपको बिल्कुल भी उतना ज़्यादा फील नहीं होगा कि आपने बहुत ज़्यादा पाउडर ही किया है, लेकिन आपने पाउडर से सेट भी किया है एंड ग्लो भी लग रहा है। एंड उसके बाद मैंने मेकअप सेटिंग स्प्रे से सेट किया है एंड आप मेरी स्किन देख सकते हैं कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है। एंड अभी मैंने एक लिपस्टिक थोड़ा सा लगाया है जो कि राम रेसिन कलर में से है, कलर बार का। एंड मैंने बहुत ज़्यादा ग्लॉस लगाया है एंड मैंने आई लैशेस लगाया है। That's it and this is my final look. एकदम ही rose gold kind of makeup है ये। सो, आप डेफिनेटली uh, ट्राई कर सकते हैं इस तरीके का लुक एंड uh, बहुत प्यारा लगता है इस तरीके का लुक। एंड किसी भी ओकेशन पे, पार्टी पे आप कर सकते हो, कोई सा भी कलर की ड्रेस या साड़ी के साथ। एंड यदि अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो फिर लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। And please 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 subscribe कीजिए मेरी चैनल को। एंड मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय।